दोस्तों, अगर आप टाइल खरीदने जा रहे हो तो ये वीडियो आप उससे पहले ज़रूर देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको एक दुकानदार जो टाइल बेचता है वो कैसे आपको बेवकूफ़ बनाता है। वो देखिए, आप जाते हैं दुकान में, आप टाइल वहाँ पे देखते हैं, काफ़ी कलर का, काफ़ी पैटर्न का, अलग-अलग साइज़ों का टाइल लगा होता है। वहाँ पे आप टाइल देखते हैं, आपके दिमाग में बैठा होता है कि मुझे कजारिया की टाइल लेनी है, निटको की टाइल लेनी है, सोमानी की टाइल लेनी है। आप जाके वहाँ पे बोलते हैं कि मुझे कजारिया का दो बाई चार का या दो बाई दो का आप टाइल दिखाइए। वो क्या करता है दुकानदार, आपको बताता है कि दो बाई चार या दो बाई दो का जो ये टाइल है आपको यहाँ पे सत्तर रुपये स्क्वायर फीट है। वो क्या करता है, सत्तर रुपये स्क्वायर फीट आपको बता देता है। और फिर जब आप उस टाइल को पसंद कर लेते हैं तो आप जब उसका रेट, जब पैसा देने जाते हैं तो दुकानदार क्या करता है कि वो पूरा जो एक पेटी का प्राइस होता है, यानी कि जो एक पेटी में जैसे आप दो बाई चार की टाइल लेते हैं तो दो पीस होती है, और उस पेटी पे आप ध्यान दीजिएगा, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, लिखा हुआ है one point four four square square metre माल है इसमें, यानी एक पॉइंट चौवालीस स्क्वायर मीटर माल है। अब एक पॉइंट चौवालीस स्क्वायर मीटर माल को आप अगर स्क्वायर फीट में जानना चाहते हैं तो सिंपल से आप क्या कीजिए कि वो वन पॉइंट फोर फोर जो ये लिखा है into ten ten point seven six, यानी कि अगर आप स्क्वायर फीट में बदलना चाहते हैं तो एक पॉइंट चौवालीस को आप कितना दस पॉइंट छिहत्तर से गुना कर दीजिए। जब आप करेंगे तो आप देखिएगा कि उसमें माल निकल के आ रहा है कितना, आपका लगभग पंद्रह पॉइंट पाँच स्क्वायर फीट। ठीक है, तो पंद्रह पॉइंट पाँच स्क्वायर फीट आपका टोटल उसमें माल है। लेकिन दुकानदार क्या है, आपको बोल रहा है क्या कि दो पीस टाइल है, यानी दो बाई चार का टाइल है, तो एक टाइल आपका दो बाई चार यानी आठ स्क्वायर फीट हो गया, दो पीस टाइल है तो आठ इंटू टू आप कीजिएगा तो सोलह स्क्वायर फीट माल हो गया। तो दुकानदार बोलेगा कि सोलह स्क्वायर फीट मैं आपको माल दे रहा हूँ, जबकि उसमें माल कितना है, टाइल कितना है, पंद्रह पॉइंट पाँच स्क्वायर फीट, यानी सोलह में से पॉइंट फाइव कम है। अब वो क्या करेगा दुकानदार, पूरा सोलह स्क्वायर फीट का आपसे पैसे ले लेगा। अब सत्तर रुपये के हिसाब से आप सोलह स्क्वायर फीट का पैसे देंगे तो आपका टोटल बन जाता है ग्यारह सौ बीस रुपया। वहीं पंद्रह पॉइंट पाँच स्क्वायर फीट है और उसको आप सत्तर से इंटू करेंगे यानी गुना करेंगे तो आपका बनता है एक हज़ार पचासी रुपया। तो आप यहीं पे देख लिए कि लगभग आपका एक पेटी पे वो पैंतीस से चालीस रुपये कमा रहा है। अब मान लीजिए आपका पूरे घर में पचास पेटी का काम है तो आप इसी से समझ जाइए कि वो आपका कम से कम वहाँ तीन चार हज़ार रुपये का तो यहीं चूना लग गया। ठीक है, दूसरा चीज़ ये होता है कि वो क्या करता है कि मार्केट में बहुत सारे आजकल लोकल टाइल भी अवेलेबल है, उसी पैटर्न के उसी डिज़ाइन का, आपको पता नहीं होता है। वो क्या करता है कि जब थोक का माल जाता है, जब बहुत सारा पेटी जाती है तो उसमें बहुत सारी पेटी वो वहाँ पे चेंज भी हो जाती है, वो लोग बदल देते हैं माल को वहाँ पे। वो क्या बोलेगा कि ऑर्डर से आपका माल बनेगा, आएगा, उस क्या करता है लोकल टाइल को वहाँ पे डाल दिया जाता है। तो इस तरीके से भी आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, तो इसलिए सभी टाइलों को आपको चेक करनी है। दूसरी बात एक और मैं बता दूँ कि ये तो बहुत कॉमन चीज़ हो गई। जब होता क्या है कि जब आप बड़ी टाइल लेते हैं दो बाई चार का, ठीक है, तो दो बाई चार का जो टाइल लेते हैं तो उसमें एक पैटर्न होता है। सभी टाइलों पे आप पीछे ध्यान से देखिएगा, उसमें ए बी सी डी ऐसे करके एक पैटर्न बनाया जाता है कि इसी हिसाब से आपको लगानी है। और क्या होता है कि आप वो ध्यान नहीं देते हैं, या फिर जहाँ पे पेटी की पैकिंग होती है जो लोग देते हैं वो वहाँ पे ध्यान नहीं देते हैं। वो क्या करते हैं कि सिर्फ ए वाली आपका उसमें डाल देंगे या बी वाली आप डाल देंगे, तो जब आप वहाँ अपने घर में उसको लगाने जाते हैं तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम आती है। आप, आपका पैटर्न सही से नहीं बन पाता है, आप जो डिज़ाइन देखे हैं वो नहीं बन पाता है, फिर आप दोबारा से उसको चेंज करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगता है, टाइम आपका ख़राब होता है। आ, फिर अगर ज़्यादा दूरी है तो आप उसको छोड़ देते हैं, बोलते हैं कि चलो कोई बात नहीं ऐसे ही लगा लो, तो फिर आपके मन के मुताबिक काम नहीं होता है। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है टाइल लेने के टाइम में ध्यान रखने में। और टाइल लेने से पहले दोस्तों और भी कुछ ज़रूरी चीज़ें आपको ध्यान देनी होती है, वो क्या है मैं बता देता हूँ। सबसे पहले चीज़ की जब आप एक शोरूम में जाते हैं तो वहाँ पे क्या है कि बहुत सारी ब्रांड की आपको टाइलें लगी होती हैं। वहाँ पे जैसे आपको कजारिया का लेना है, अपने मूड बना के गया है, तो वहाँ पे क्या है कि आप कजारिया के एक एक पीस, जैसे एक पीस कजारिया का है, ये अलग कलर का, उस अलग कलर का, मतलब बहुत सारे अलग अलग कलर का सिर्फ एक पीस लगा होता है। और शोरूम में क्या है कि लाइटें बहुत सारी लगी होती हैं, तो एक टाइल आपको बहुत ही शाइनिंग और चमकता हुआ दिखाई देता है। आप सिर्फ एक टाइल देख के उसको पसंद कर लेते हैं कि यही मेरे घर में सबसे अच्छा लगेगा। दोस्तों ऐसी गलती नहीं करनी है। देखिए वहाँ पर क्या है, बहुत सारी लाइटें लगी हैं, वो आपका एक टाइल बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन आप क्या करें कि पहले उसको बोले जो भी टाइलें पसंद आ रही हैं, बोले कि एक काम करो आप चार टाइलों का पैटर्न बनाओ, चार टाइलें लगाओ सेम इसी कलर का जो आपको लेना है, और फिर उसको लाइट हल्का सा डिम करके या पूरा लाइट जला के फिर देखो कि आपके रूम में अगर पूरा एक ही तरीके का आप टाइल लगाते हो तो कैसा दिखाई देगा। एक टाइल के हिसाब से आप कभी भी सिलेक्ट मत करना कि हमको यही टाइल लेनी है। और जब भी आप ब्रांड का टाइल लेते हो, जैसे कि कजारिया के अच्छी टाइल लेते हो दो बाई चार का, ग्लोसी में, शाइनिंग में, विट्रीफाइड टाइल लेते हो, जीबीटी ले लो या जो भी आपको लेनी है, तो उसमें क्या है कि ब्रांड टाइल जो दो बाई चार में आपको पैंसठ रुपया, सत्तर रुपया, पचहत्तर रुपया स्क्वायर फीट के हिसाब से मिलता है। और उसी में का लोकल टाइल उसी शाइनिंग में, उसी पैटर्न में चालीस रुपये से लेके पचास रुपया, पचपन रुपया तक में आपको मार्केट में मिल जाता है। तो यहीं पे खेल होता है, क्या करते हैं कि लोकल टाइल वो इसमें बदल के आपको दे सकते हैं। तो ये आपको बहुत ज़रूरी है ध्यान रखना। पेटी को जब भी आप मंगाएं तो पहले चेक कर लें, उसके बाद फिर उस पेटी को अपने घर पे उतरवाएं। अब जब होता क्या है कि जब हम वहाँ जाते हैं तो उसका कलर देखते हैं, पैटर्न देखते हैं, डिज़ाइन देखते हैं, शाइनिंग देखते हैं कि कितना शाइनिंग कर रहा है। लेकिन दोस्तों जो टाइल का असल चीज़ है वो हम नहीं जानते हैं। मेनली टाइल आपको दो प्रकार के मार्केट में मिलती है, एक होती है विट्रीफाइड टाइल और दूसरी होती है सिरामिक टाइल। अब होता क्या है, यहीं पे काम गड़बड़ होता है। अगर मान लीजिए जहाँ पे आपको विट्रीफाइड टाइल लगानी है वहाँ अगर आप सिरामिक लगा देते हैं तो पूरा आपका काम ख़राब हो जाएगा, और सिरामिक की जगह अगर आप विट्रीफाइड लगा देते हैं तो फिर तो भी आपका काम गड़बड़ हो जाएगा। तो देखिए विट्रीफाइड टाइल जो होती है मेनली क्या है कि इसका जो स्ट्रेंथ होता है काफ़ी मजबूत टाइल होता है। ये क्या है कि इसमें 40 परसेंट क्ले होता है और ये सिलिका क्वाड जैसे मटेरियल मिला के बनाए जाते हैं। और इसका क्या है कि शाइनिंग काफ़ी अच्छी होती है, इसमें ग्लोसी टाइल काफ़ी अच्छी आती है, मजबूती होती है और ये जो है पानी को ज़्यादा ऑब्जर्व नहीं करता है। ये आप कहीं पे भी लगा सकते हैं। अगर ज़्यादा वहाँ पे लोगों का आना जाना है, जैसे कोई शोरूम है आपका, जैसे लॉबी का एरिया हो गया, हॉल का एरिया हो गया, सभी जगह लगा सकते हैं, बेडरूम में अपने लगा सकते हैं, ठीक है। आ, या फिर अपना जो फ़र्श है, जैसे कि बाथरूम का फ़र्श है, वहाँ पे भी विट्रीफाइड आप टाइल ले सकते हैं, पोर्सिलिन टाइल ले सकते हैं। लेकिन जो सिरामिक टाइल है दोस्तों, सिरामिक टाइल आप जैसे ज़्यादा मान लीजिए पानी वाला एरिया है, जैसे कि आपका बाथरूम हो गया, उसके दीवार पे आप सिरामिक टाइल लगाते हैं तो होता क्या है कि वो पानी को ज़्यादा ऑब्जर्व करता है, दीवारों में आपका डैम्पनेस आ सकता है, वहाँ की टाइलें पीली पड़ने लगती है, उसमें दाग हमेशा स्टेन बना रह सकता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, टाइलें बाद में निकलने लगती है, छोड़ने लगती है। फिर जो अगर हम वहाँ फर्श में सेरा सिरामिक टाइल लगा देते हैं बाथरूम में तो पानी को ज़्यादा ऑब्जर्व करता है, हमेशा वहाँ पे आपको पानी पानी दिखाई देगा जब आप जाएंगे, फीलिंग होगा। फिर उसके बाद वहाँ स्लिपरी होने का टाइल डर रहता है। तो जहाँ पे दोस्तों विट्रीफाइड की ज़रूरत है वहाँ विट्रीफाइड लगानी चाहिए, जहाँ सिरामिक की ज़रूरत है वहाँ सिरामिक लगानी चाहिए। अगर आप गड़बड़ करेंगे तो पूरा आपका काम ख़राब हो जाएगा। सिरामिक जो है, सिरामिक ज़्यादातर मिट्टी का क्ले जो होता है उसको यूज करके बनाया जाता है। इसमें जो अदर मटेरियल होता है उसका मात्रा कम होता है, इसका जो स्ट्रेंथ होता है वो विट्रीफाइड के मुकाबले बहुत ही कम होता है। तो दोस्तों आपको अपने घर में कहीं पे भी, जैसे बेडरूम हो गया, हॉल हो गया, या फिर आपका जो बालकनी का एरिया हो गया, कहीं पे भी आपको क्या है विट्रीफाइड टाइल यूज करने ही है। विट्रीफाइड में आपको बहुत सारी पैटर्न, बहुत सारी डिज़ाइन और ग्लॉसी लुक भी मिल जाती है। आप उसमें से चूज कर सकते हैं कि आपको कौन सी टाइल चाहिए। और एक और इम्पोर्टेंट बात दोस्तों, अगर मान लीजिए कि आपको अपने बेडरूम में टाइल लगानी है तो मैं कहूँगा कि अगर आप बेडरूम हमारा जितनी ज़्यादा से ज़्यादा कितना बाई दस बाई दस का होता है, बारह बाई दस का होता है, बारह बाई पंद्रह का होता है, मतलब एरिया छोटा होता है बेडरूम का। तो अगर हम उसमें दो बाई चार की टाइल लगाने जाते हैं तो दो बाई चार की टाइल में सबसे बड़ा देखिए दिक्कत होता क्या है, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि अपने भी साइड पे मैं यूज किया हूँ और मतलब ये दो तीन जगह अलग अलग साइडों पे यूज हुआ है, और यहाँ तक कि कजारिया की तो हर उसमें दोस्तों क्या है कि बेंड आपको मिलती है। अब जैसे ये आप टाइल देख रहे हैं, एक में एक जैसे हम इसमें स्पेसर नहीं दिए हुए हैं, बिल्कुल चिपका के ये लगाई गई है, तो इसमें क्या है बेंड की वजह से टाइल ऊपर नीचे दिखाई देती है। तो वहाँ पे आपको दो बाई चार की कभी भी टाइल लगानी है तो उसमें बीच में आपको जगह देना है, ग्रुप देना है, उसमें ग्राउटिंग भर दीजिए, उसमें स्पेसर दे दीजिए, तो आपका वो जो बेंड है बेंड वहाँ पे दिखाई नहीं देगा। तो मैं बात कर रहा था जैसे हमारा बेडरूम का एरिया छोटा होता है तो वहाँ पे आप क्या करें, दो बाई दो का टाइल ले लें। दो बाई दो का टाइल में भी काफ़ी अच्छी फिनिश दिखाई देती है, काफ़ी अच्छी आपको डिज़ाइन मिल जाती है, थोड़ी सी सस्ती भी मिल जाती है और कम एरिया रहता है तो दो बाई दो का टाइल उसमें काफ़ी अच्छे से एडजस्ट हो जाता है, वेस्टेज कम निकलता है।
ठीक है। और वहीं बड़ा एरिया है, अगर आपको दो बाई चार की टाइल लगानी है तो बड़ा एरिया है, जैसे हॉल का एरिया हो गया, आपका लॉबी का एरिया हो गया, वहाँ आप दो बाई चार का टाइल लगा दीजिए। बड़े एरिया में आपका दो बाई चार में वेस्टेज कम निकलेगा। वहाँ बड़ा बड़ा एरिया में बड़ी बड़ी टाइलें जो लगा लगाएंगे आप तो खूबसूरत भी दिखाई देंगी। आजकल तो उससे भी बड़ी बड़ी टाइलें जैसे तीन बाई छः की या उससे भी बड़ी टाइलें आपकी आ जाती हैं, तीस इंच बाई आप पूरा आठ फीट की टाइल लगा सकते हैं, जो कि दीवारों के लिए भी आती है, फ्लोर के लिए भी आती है। तो टाइलों को बहुत सारी साइजें आजकल अवेलेबल हैं। आप अपने एरिया के हिसाब से लगाएंगे तो आपका वेस्टेज कम होगा, तो आपका जो पैसा है पैसा भी सही जगह यूज होगा। आजकल तो जैसे कई जगह देखा जाता है कि लोग दीवारों पे भी या फिर जैसे यहाँ आप देख रहे हैं कि बाथरूम के दीवारों पे भी बहुत बड़ी बड़ी टाइलें, ये दो बाई चार की जो टाइलें हैं आप देख रहे हैं फ्लोर में भी और दीवारों पर भी लगाई गई है। चलिए खूबसूरती के लिए तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है कि आप लगा देते हैं, लेकिन दोस्तों ये टाइल लगाने से पहले मैं आपको बता दूं कि बाथरूम में अगर आप टाइल लगा ऐसी लगा रहे हैं तो आपको क्या करना है, अगर कहीं पे भी बाथरूम हो या बेडरूम हो तो सबसे पहले जो दीवारों पे इतनी बड़ी टाइल लगाने से पहले आपको क्या करना है, बाथरूम को पहले रफ कर लेना है। उसमें हैकिंग कर लीजिए, टाचा मार लीजिए, प्लास्टर को रफ कर लीजिए। और टाइल ये जो लगाएँ, कभी भी आपको ये नहीं है कि सीमेंट का आप घोल बनाएँ या सीमेंट का मसाला बनाएँ उससे आप लगा दिए, आपको ऐसी गलती नहीं करनी है। और टाइल वहाँ से निकल सकती है, बाद में वो निकलने लगती है, कई बार मैं भी देखा हूँ। तो आपको क्या करना है, जो मार्केट में आपको टाइल की एडेसिव आती है, केमिकल जिसे हम बोलते हैं, बहुत सारी सेरा की भी, सेरा फिलिक्स की आती है, आप अल्ट्राटेक की भी आने लगी है, बहुत सारी कंपनियों की आती है। तो आप वो केमिकल से यानी जो एडेसिव आती है उससे आपको ये वॉल टाइल लगानी है, तब जाके वो आपको अच्छी मजबूती देगी और दीवार को रफ ज़रूर कर लेनी है। जब भी टाइल का काम शुरू करना जाए उससे पहले दो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। एक कि आप क्या करें कि जो मिस्त्री को चूज करें कि जो मिस्त्री आपका टाइल लगाएगा वो एक्सपर्ट होना चाहिए, उसका काम देख लीजिए और उससे पहले रेट तय कर लीजिए और उसको साफ साफ बता दीजिए कि मेरे यहाँ जो भी फ्लोर का टाइल है या वाल का टाइल है ये दो बाई चार का है। क्योंकि देखिए होता क्या है कि आप टाइल जब ले आएंगे तो पहले वो रेट बता देगा कि मेरा पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट टाइल लगाने का रेट है, लेकिन जब आप टाइल बड़ी बड़ी टाइलें ले आते हैं अपने दीवारों के लिए या फ्लोर के लिए तो वहाँ देखेगा तो वो कहेगा आपने तो ये बताया ही नहीं था कि मुझे दो बाई चार की टाइल लगानी है, मुझे तीन बाई छः की टाइल लगानी है, यहाँ एक मुझे मैं बीस रुपये स्क्वायर फीट लूँगा, तो वहाँ आपका काम अटक जाता है। इसलिए पहले उससे क्लियर बात कर लें, उसके बाद अपना काम को शुरू कराएं। और जब भी आप अपने काम का काम की शुरुआत कराएं तो आपका अगर टोटल जैसे मान लीजिए हॉल है, आप अगर मेन एंट्री है, वो एंट्री से आप घुसते हैं तो वहाँ हॉल है, हॉल के बाद आपका बेडरूम है, किचन है, टॉयलेट है, तो सबसे पीछे से आप टाइल लगाना शुरू करें। पीछे से लगाते हुए तब आप मेन अपना जो दरवाज़ा है उसके तरफ लगाते आएंगे तो जो इधर से आपका आने जाने का जो सिस्टम होता है वो आपका डिस्टर्ब नहीं होगा, टाइल में स्क्रैच नहीं आएगा। आप पीछे से लगाते जाएं, उसको कवर करते जाएं। जो भी आप देख सकते हैं कि कवर करने के लिए हम जो गत्ते यूज कर सकते हैं या फोम की पतली सीट आती है वो आप यूज कर सकते हैं। थोड़ा बहुत आपका खर्चा होता है लेकिन टाइल आपकी बची रहती है। और दोस्तों जैसा मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, जैसे मैं बताया कि बाथरूम में यहाँ दो बाई चार की दीवारों में भी टाइल लगी आई गई है, फर्श में भी टाइल लगाई गई है। तो कभी भी मैं आपको सलाह दूंगा कि दोस्तों कम से कम जो फ़र्श है ना बाथरूम की, उसमें आप एक बाई एक का ही टाइल यूज करें तो आप फ़ायदे में रहेंगे। क्योंकि दो बाई चार की टाइल हो या उससे छोटी टाइल हो डेढ़ बाई दो की, तो उसमें क्या है कि हमारे फ़र्श में क्या है, ट्रैप के लिए हम वहाँ पे जगह छोड़ते हैं जाली लगाने के लिए कि पानी निकल जाए, ढलान चाहिए हमें, तो वो प्रॉपर आपको ढलान बड़ी टाइलों में आप दे नहीं पाते हैं, उसको आप घुमा नहीं पाते हैं। छोटी छोटी टाइलें होती हैं तो आप आसानी से उसके फ़र्श को जहाँ भी चाहे उधर आप उसके ढलान को दे सकते हैं, स्लोप को दे सकते हैं। तो इसलिए छोटी टाइलों का यूज करें। और दीवारों में जो है आप दो बाई चार की टाइल ना लगा के डेढ़ बाई दो की, एक बाई दो की जो टाइल होती है वो लगाएंगे तो भी आपका दीवार खूबसूरत दिखाई देगा, बाथरूम खूबसूरत दिखाई देगी। बड़ी टाइलों में बेंड होने की वजह से प्रॉपर टाइलें वहाँ लग नहीं पाती है और वेस्टेज भी ज़्यादा निकलती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।